Welcome to Chemboost dear students. आज हम डिस्कस करेंगे Liquid State का लेक्चर नंबर 8, जिसमें हम स्टडी करेंगे लिक्विड्स की नेक्स्ट फिजिकल प्रॉपर्टी को, जो है surface tension. आइए फील लेते हैं जरा कि हमारे पास आखिर surface tension होती क्या है, देन हम उसे डिफाइन करेंगे और उससे रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन देखेंगे। देखिए डियर, हमारे पास जो surface tension है वो एक करेक्टरिस्टिक प्रॉपर्टी है लिक्विड्स की, जो कि इस फैक्ट के बेस पर अराइज होती है कि हमारे पास लिक्विड के सरफेस पर जो मॉलिक्यूल्स होते हैं वो डिफरेंट सिचुएशन में होते हैं as compare to the molecules जो लिक्विड के इंटीरियर में प्रेजेंट होते हैं। फॉर एग्जांपल, यहाँ पर हमारे पास कंटेनर में लिक्विड प्रेजेंट है। लिक्विड में हमारे पास एक टाइप का मॉलिक्यूल है ए और एक टाइप का मॉलिक्यूल है बी। ए को थोड़ा डिटेल में एनालाइज करते हैं। देखिए, जो मॉलिक्यूल ए है इसे जो दूसरे मॉलिक्यूल्स हैं सराउंड किए हुए हैं, यानी ये सभी डायरेक्शंस में इक्वली अट्रैक्टेड होगा। देख सकते हैं कि अगर हमारे पास मॉलिक्यूल ए पर टॉप में अट्रैक्टिव फोर्स है तो इसे बैलेंस करने के लिए हमारे पास बॉटम में भी एक अट्रैक्टिव फोर्स है, तो ये एक दूसरे को बैलेंस कर रहे हैं। इसी तरीके से लेफ्ट में अगर हमारे पास कोई अट्रैक्टिव फोर्स है तो हमारे पास इसे बैलेंस करने के लिए राइट में भी एक अट्रैक्टिव फोर्स है। इसी तरीके से इन दोनों डायरेक्शंस में भी हम देख सकते हैं, यानी सिंपली हम ये बोल सकते हैं कि जो नेट फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है जो इस मॉलिक्यूल पर एक्ट कर रहा है वो ज़ीरो है। लेकिन अगर हम कंसीडर करें मॉलिक्यूल बी को, हमारे पास लेफ्ट में एक अट्रैक्टिव फोर्स है और एक राइट में अट्रैक्टिव फोर्स है, ये एक दूसरे को बैलेंस कर रहे हैं। लेकिन इस डायरेक्शन में हमारे पास एक अट्रैक्टिव फोर्स है, इसके अपोजिट में नहीं। इस डायरेक्शन में हमारे पास एक अट्रैक्टिव फोर्स है, इसके अपोजिट में नहीं। बॉटम में हमारे पास एक अट्रैक्टिव फोर्स है, इसके अपोजिट में नहीं, यानी टॉप में नहीं है। यानी हमारे पास एक मॉलिक्यूल जो कि सरफेस पे लाई कर रहा है वो एक नेट इनवर्ड अट्रैक्शन एक्सपीरियंस करेगा, और हमारे पास जो ये इनवर्ड पुल है जो कि उन सभी मॉलिक्यूल्स पर लग रहा है जो कि लिक्विड के सरफेस पर लाई कर रहे हैं, जो सरफेस है वो कुछ इस तरीके से बिहेव करता है कि if it were under tension, जैसे कि हमारे पास एक स्ट्रेच्ड मेम्ब्रेन हुआ करती है।
आप अपनी स्क्रीन पर देखिए, हमारे पास जो ब्रिज है, ब्रिज के सेंटर में एक पर्सन खड़ा है और हमारे पास जहाँ पर पर्सन है आप वहाँ पर क्लियरली एक नेट इनवर्ड पुल देख सकते हैं। इसी तरीके से हमारे पास लिक्विड के सरफेस पर भी कुछ इसी तरीके की कंडीशन है जो कि हम मॉलिक्यूल बी को कंसीडर करके समझ रहे हैं। हेंस हमारे पास जो ये प्रॉपर्टी है लिक्विड्स की, इसे हम बोलते हैं surface tension. अब हमारे पास अगर हमें surface tension को डिफाइन करना हो तो डियर हमारे पास जो सरफेस है लिक्विड का उसके अलोंग हम वन सेंटीमीटर लेंथ लेंगे और फोर्स जो कि हमारे पास सरफेस पर राइट एंगल पर लग रहा होगा उसे हम बोलेंगे surface tension of a liquid. यही बात हमने यहाँ मेंशन की है। The surface tension of a liquid is defined as the force acting at right angle to the surface along 1 centimeter length of the surface. अब हमारे पास यूनिट्स देखेंगे surface tension की। सीजीएस सिस्टम में बात करें तो वो होगी डाइंस पर सेंटीमीटर। ऐसा यूनिट्स में अगर हम बात करें तो हमारे पास होगी न्यूटन्स पर मीटर। आगे नोट डालकर लिखेंगे। देखिए डियर, अभी हमने देखा कि जो मॉलिक्यूल्स लिक्विड के सरफेस पर लाई करते हैं वो हमारे पास एक इनवर्ड पुल एक्सपीरियंस करते हैं, जिसकी वजह से हमारे पास जो लिक्विड का सरफेस है उसकी टेंडेंसी ये रहती है कि वो स्मॉलेस्ट पॉसिबल एरिया में कॉन्ट्रैक्ट हो जाए for a given volume of the liquid. और इसी रीज़न की वजह से हमारे पास डियर जो लिक्विड की ड्रॉप्स होती हैं वो स्फेरिकल होती हैं, क्योंकि एक गिवन वॉल्यूम के लिए हमारे पास स्फीयर के पास मिनिमम सरफेस एरिया हुआ करता है। यही बात हमने यहाँ लिखी है। As a result of inward pull on the molecules at the surface, the surface of the liquid tends to contract to the smallest possible area for a given volume of the liquid. It is for this reason that the drops of a liquid are spherical because of a given volume, a sphere has minimum surface area. ये हमारे पास यहाँ पर एक कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन भी फॉर्म हो गया। एक बार पूरे कॉन्सेप्ट को रिपीट करते हैं। डियर, हम आज देख रहे हैं surface tension. अब सबसे पहले हमने इस कॉन्सेप्ट का फील लिया कि आखिर हमारे पास surface tension होती क्या है। Surface tension बेसिकली हमारे पास लिक्विड्स की एक कैरेक्टरिस्टिक प्रॉपर्टी होती है जो कि इस फैक्ट के वजह से अराइज होती है कि जो मॉलिक्यूल्स हैं जो लिक्विड के सरफेस पर प्रेजेंट है वो डिफरेंट सिचुएशन में होते हैं as compare to the molecules जो लिक्विड के इंटीरियर में प्रेजेंट होते हैं। एग्जाम्पल से हमने समझा, मॉलिक्यूल ए जो कि लिक्विड के इंटीरियर में लाई कर रहा है, मॉलिक्यूल बी जो लिक्विड के सरफेस पर लाई कर रहा है। जो मॉलिक्यूल ए है डियर, हमारे पास इसे अदर मॉलिक्यूल सराउंड किए हुए हैं, यानी ये हमारे पास इक्वली अट्रैक्टेड होगा सभी डायरेक्शंस में। आप देख सकते हैं टॉप में हमारे पास अगर अट्रैक्टिव फोर्स है तो उसे बैलेंस करने के लिए बॉटम में भी एक अट्रैक्टिव फोर्स है, लेफ्ट में हमारे पास एक अट्रैक्टिव फोर्स है तो उसे बैलेंस करने के लिए राइट में एक अट्रैक्टिव फोर्स है, और इन दोनों डायरेक्शंस में भी हमने देखा, यानी हम बोल सकते हैं कि जो नेट फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है जो मॉलिक्यूल पर एक्ट कर रहा है वो जीरो है। लेकिन जब हमने मॉलिक्यूल बी की सिचुएशन को देखा, लेफ्ट में हमारे पास एक अट्रैक्टिव फोर्स है, राइट में भी एक अट्रैक्टिव फोर्स है, ये एक दूसरे को बैलेंस कर रहे हैं। इस डायरेक्शन में एक अट्रैक्टिव फोर्स है, इसके अपोजिट नहीं, इसके अपोजिट नहीं, बॉटम में एक अट्रैक्टिव फोर्स है, टॉप में हमारे पास इसको बैलेंस करने के लिए कोई भी अट्रैक्टिव फोर्स नहीं, यानी हमारे पास एक मॉलिक्यूल जो सरफेस पर लाई कर रहा है वो एक नेट इनवर्ड अट्रैक्शन एक्सपीरियंस करेगा, और इस इनवर्ड पुल की वजह से जो उन सभी मॉलिक्यूल्स पर लग रहा है जो लिक्विड के सरफेस पर लाई कर रहे हैं, जो सरफेस है वो कुछ इस तरीके से बिहेव करता है कि वो अंडर टेंशन हो, जैसे कि एक स्ट्रेच मेम्ब्रेन, या फिर हमने ब्रिज के हेल्प से समझा जिसके सेंटर में एक पर्सन प्रेजेंट है तो नेट इनवर्ड पुल है। इसी तरीके से लिक्विड के सरफेस पर भी हमारे पास ये कंडीशन होगी, और इसी प्रॉपर्टी को हम बोलते हैं लिक्विड्स की surface tension. उसके बाद हमने देखा कि डिफाइन कैसे करेंगे। सरफेस के अलोंग अगर हम वन सेंटीमीटर लेंथ लें तो हमारे पास सरफेस के राइट एंगल पर जो फोर्स एक्ट कर रहा होगा उससे हम बोलेंगे कि वो लिक्विड का surface tension है। उसके बाद हमने यूनिट्स देखी surface tension की, सीजीएस सिस्टम में डाइन्स पर सेंटीमीटर, एसआई में न्यूटन्स पर मीटर। उसके बाद एक कॉन्सेप्चुअल चीज हमने देखी कि हमारे पास जो लिक्विड की ड्रॉप्स हुआ करती हैं वो स्फेरिकल की होती हैं, वो हमने आज जान लिया। अब हमने देखा कि जो मॉलिक्यूल सरफेस पर लाई करते हैं वो एक इनवर्ड पुल एक्सपीरियंस करते हैं, और हमारे पास इसकी वजह से लिक्विड का जो सरफेस है उसकी टेंडेंसी रहती है कि वो स्मॉलेस्ट पॉसिबल एरिया में कॉन्ट्रैक्ट हो जाए for a given volume of the liquid. इसी वजह से हमारे पास जो ड्रॉप्स हैं लिक्विड की वो स्फेरिकल होती हैं, क्योंकि गिवन वॉल्यूम के लिए स्फीयर के पास हमारे पास मिनिमम सरफेस एरिया हुआ करता है। आया फील surface tension का, तो आप इसे नोट कीजिए। देन हम चलते हैं लेक्चर के नेक्स्ट सेगमेंट की तरफ। तो चलिए डियर स्टूडेंट्स, अब हम समझते हैं सरफेस एनर्जी को। सरफेस एनर्जी को समझने के लिए यहाँ आइए डियर। यहाँ पर हमने डियर एक सोप के सॉल्यूशन की फिल्म को कंसीडर किया है जिसे हमने कंटेन कर रखा है in rectangular wire frame A B C D.
A B C D और हमारे पास इसके अंदर जो साइड सी डी है वो मूवेबल है। अब अगर हमें सरफेस एरिया जो है फिल्म का उसे एक्सटेंड करना है तो हमारे पास जो मूवेबल वायर है उसे हमें पुल करना होगा from position C D to E F, यानी हमें कुछ वर्क करना होगा surface tension के फोर्स के अगेंस्ट, क्योंकि हमारे पास अभी हमने देखा surface tension में हमारे पास एक इनवर्ड पुल होता है और अगर हमें सरफेस के एरिया को इंक्रीज करना है तो हमें कुछ वर्क करना पड़ेगा इनवर्ड पुल के अगेंस्ट। यही वर्क अर्ग्स के अंदर, अर्ग हमारे पास सीजीएस यूनिट होती है वर्क की, यही वर्क अर्ग्स के अंदर जो हमें करना है, अगर हमें एक्सटेंड करना है या इंक्रीज करना है surface area by one square centimetre, उसे हम बोलते हैं surface energy. यही बात हमने यहाँ पर मेंशन की है। The work done in ergs required to be done to increase और extend the surface area by one square centimetre is called surface energy. Units की बात कर लेते हैं डियर surface energy की। सीजीएस सिस्टम में होगी ergs per square centimetre, SI unit में होगी हमारे पास जूल्स पर स्क्वायर सेंटीमीटर। और देखिए surface energy को हम लिख सकते हैं वर्क पर स्क्वायर सेंटीमीटर। अब हमारे पास वर्क क्या होता है, फोर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट, तो हमने यहाँ वर्क को लिखा force into length per square centimetre. अब हमारे पास लेंथ की जो सीजीएस यूनिट होगी वही हमारे पास डिस्प्लेसमेंट की भी होती है, यानी हमने यहाँ पर लिखा सेंटीमीटर पर स्क्वायर सेंटीमीटर है तो डिवाइड में सेंटीमीटर स्क्वायर लिख दिया, और इसको जब हमने थोड़ा सिंप्लीफाई किया तो हमारे पास आ गया डाइंस पर सेंटीमीटर। याद कीजिए डियर, हमने यही यूनिट surface tension में भी यूज़ की थी, यानी हमारे पास जो यूनिट्स हैं ये सेम है as that of surface tension. तो हम ये कह सकते हैं कि जो surface energy है is same thing as surface tension. इसी वजह से हमारे पास काफ़ी जगह पर हम देखते हैं कि जो surface energy की डेफिनेशन है उसे हम surface tension की डेफिनेशन ही कंसीडर कर लिया करते हैं। यही बात हमने यहाँ पर मेंशन की है। Above units are the same as that of surface tension, thus the surface energy is same thing as surface tension, hence the definition of surface energy is sometimes taken as the definition of surface tension. Clear हुआ surface energy का कॉन्सेप्ट? रिपीट करते हैं एक बार पूरी स्टोरी को। देखिए डियर, हम देख रहे हैं surface energy. हमने क्या किया, हमने एक सोप सॉल्यूशन की फिल्म को कंसीडर किया जिसे हमने कंटेन कर रखा है एक rectangular wire frame A B C D में।
अब हमारे पास इसकी जो साइड सी डी है वो मूवेबल है। अब अगर हमें सरफेस एरिया को एक्सटेंड करना है तो जो मूवेबल वायर है यानी सी डी, उसे हमें पुल करना होगा from position C D to E F, यानी हमें कुछ वर्क करना होगा against the force of surface tension, क्योंकि हमारे पास यहाँ पर एक इनवर्ड पुल है और अगर हमें सरफेस एरिया को इंक्रीज करना है तो कुछ वर्क करना पड़ेगा इस इनवर्ड पुल के अगेंस्ट। यही जो वर्क है जो हमें करना है आर्क्स के अंदर टू इंक्रीज और extend the surface area by 1 square centimetre, उसी को बोलते हैं हम सरफेस एनर्जी। यूनिट्स सीजीएस सिस्टम में ergs per square centimetre, SI system में जूल्स पर स्क्वायर मीटर, और सरफेस एनर्जी को हमने वर्क पर स्क्वायर सेंटीमीटर लिखा, देन हमने फोर्स इनटू लेंथ और इसको सिंप्लीफाई करने पर हमारे पास surface tension की ही यूनिट आ गई। यानी हमारे पास हम बोल सकते हैं कि जो सरफेस एनर्जी है वो सेम थिंग है एज surface tension. इसी वजह से हमारे पास समटाइम्स जो डेफिनेशन है सरफेस एनर्जी की वो हम ले लेते हैं surface tension की डेफिनेशन। तो आप इसे नोट कीजिए, देन हम चलते हैं लेक्चर के नेक्स्ट सेगमेंट की तरफ। तो चलिए डियर स्टूडेंट्स, अब हम कुछ इम्पोर्टेंट रिजल्ट्स देखेंगे which are related with the property of surface tension, जिसमें सबसे पहला रिजल्ट है स्फेरिकल शेप ऑफ ड्रॉप्स। इसके पीछे का कॉन्सेप्ट हम ऑलरेडी स्टडी कर चुके हैं कि surface tension की कोशिश ये रहती है कि वो लिक्विड के सरफेस एरिया को डिक्रीज़ करके मिनिमम कर दे और हमारे पास एक गिवन वॉल्यूम के लिए स्फीयर का मिनिमम सरफेस एरिया होता है, जिसकी वजह से जो ड्रॉप्स हैं एक लिक्विड की या फिर बबल्स जो हैं गैस के वो स्फेरिकल हुआ करते हैं। और यही बात हमने यहाँ पर मेंशन की है, surface tension tries to decrease the surface area of the liquid to the minimum. The drops of a liquid or the bubbles of a gas are spherical because for given volume a sphere has minimum surface area. आप यहाँ पर फिगर की हेल्प से भी समझ सकते हैं कि जो surface tension है उसका जो इनवर्ड पुल है वो एक ड्रॉप को स्फेरिकल बना रहा है। अब सेकेंड रिजल्ट है हमारे पास Interfacial Tension. देखिए डियर, अगर हम टू इमिसिबल या फिर पार्शियल मिसिबल लिक्विड्स को एक वेसल में लें, इमिसिबल लिक्विड्स बेसिकली हमारे पास वो लिक्विड्स जो एक दूसरे में कम्प्लीटली इनसॉल्युबल होते हैं, for example oil in water. अब डियर हमारे पास देखिए जो इंटरफेस है ऑयल और वाटर का, यानी हमारे पास जो सरफेस ऑफ सेपरेशन है उसके अलोंग जो surface tension एक्ट कर रही होगी उसे ही हम बोलते हैं Interfacial Tension.
If two immiscible or partially miscible liquids are taken in a vessel, then the surface tension acting along their surface of separation, that is along the interface, is called interfacial tension. आगे नोट डालकर लिखिएगा। देखिए डियर, जो भी हम टू लिक्विड्स ले रहे हैं उनकी अपनी अपनी कोई ना कोई surface tension की वैल्यूज होंगी, तो हमारे पास जो Interfacial Tension होगी जनरली वो इंटरमीडिएट होती है between the surface tension of the two liquids. लेकिन कई बार हमें क्या देखने को मिलता है कि वो इन दोनों से ही कम होती है। ऐसा इसलिए कि इंटरफेस पर हमारे पास एक लिक्विड के मॉलिक्यूल्स दूसरे लिक्विड के मॉलिक्यूल से अट्रैक्ट हुआ करते हैं। यही बात हमने यहाँ मेंशन की है। The value of interfacial tension is generally intermediate between the surface tension of the two liquids, but sometimes it is less than both. This is due to the fact that at the interface, the molecules of one liquid are attracted by the molecules of other. अब डियर हमारे पास अगर हम देखें एक लिक्विड की surface tension भी तो Interfacial Tension ही तो है, क्योंकि वहाँ पर भी हमारे पास टू फेजेस इन्वॉल्व हैं, जो है लिक्विड एंड द वेपर, जो कि उसके अबव है। होपफुली क्लियर हुए होंगे आपके ये दोनों रिजल्ट्स। तो आप इसे नोट कीजिए, देन हम चलते हैं लेक्चर के नेक्स्ट सेगमेंट की तरफ। चलिए डियर स्टूडेंट्स, थर्ड रिजल्ट है Surface active agents. देखिए डियर, हमारे पास सोप्स, डिटर्जेंट्स एंड सर्फेक्टेंट्स जैसे सब्सटेंसेस को जब हम वाटर में डालते हैं even in a small amount, तो वो वाटर की surface tension को डिक्रीज कर देते हैं टू ए कंसिडरेबल एक्सटेंट। ऐसे सब्सटेंसेस जो कि हमारे पास वाटर की surface tension को कम करें उन्हें हम बोलते हैं surface active agents. Substances like soaps, detergents and surfactants when added to water even in a small amount decrease the surface tension of water to a considerable extent. Such substances which lower the surface tension of water are called surface active agents. और इसी वजह से डियर हमारे पास जो सोप हैं वो एक डिटर्जेंट की तरह एक्ट करती हैं। एग्जाम्पल से हम समझते हैं। देखिए हमारे पास एक क्लॉथ है जिसके सरफेस पर हमारे पास ग्रीस चिपकी हुई है। अब वाटर की तो surface tension काफ़ी हाई है तो वो ग्रीस को वेट नहीं करेगा, इसी वजह से ग्रीस हमारे पास रिमूव नहीं होगी सिर्फ वाटर के साथ। लेकिन अगर हम सोप को ऐड कर दें वाटर में तो वो क्या करेगा, वाटर और ग्रीस की जो Interfacial Tension है उसे कम कर देगा, जिसकी वजह से जो ग्रीस है वो मिक्स हो जाएगी वाटर में और हमारे पास वो रिमूव हो जाएगी क्लॉथ के सरफेस से। हुआ क्लियर?
For it is for this reason that soap acts as a detergent. For example, if grease is sticking on the surface of a cloth, water, because of high surface tension, does not wet the grease and hence grease is not removed by water alone. However, if soap is added to water, it lowers the interfacial tension between water and grease. As a result, the grease mixes into water soap solution and hence is removed from the surface of the cloth. Clear? तो आप इसे नोट कीजिए, देन हम चलते हैं हमारे लेक्चर के नेक्स्ट सेगमेंट की तरफ। तो चलिए डियर स्टूडेंट्स, नेक्स्ट रिजल्ट देखेंगे, rise of a liquid in a capillary tube. कि capillary tube में लिक्विड हमारे पास किस तरीके से राइज करता है। इस एप्लीकेशन को समझने से पहले आपको समझना होगा एडहेशन एंड कोहेशन। ध्यान से सुनिए, कोहेशन हमारे पास रेफर कर रहा है जो कि इंटरमोलिकुलर अट्रैक्शन है लिक्विड के मॉलिक्यूल्स के बीच में, और जो एडहेशन है उसका मतलब है कि वो अट्रैक्शन जो लिक्विड और कैपिलरी के वॉल्स के बीच में है। आई रिपीट, कोहेशन हमारे पास रेफर कर रहा है उस इंटरमोलिकुलर अट्रैक्शन को जो लिक्विड के मॉलिक्यूल्स के बीच में है, और एडहेशन मीन्स वो अट्रैक्शन जो लिक्विड और कैपिलरी वॉल्स के बीच में है। जब हमारे पास एडहेशन ज़्यादा होगा एज कंपेयर टू कोहेशन, तो हमारे पास जो लिक्विड है उसे हम कहेंगे कि वो ग्लास की वॉल को वेट कर रहा है। ऐसा हमें देखने को मिलता है वाटर के केस में और काफ़ी पोलर लिक्विड्स के केस में। इसके अपोजिट अगर हमारे पास कोहेशन ज़्यादा है एज़ कंपेयर टू एडहेशन, तो जो लिक्विड है वो ग्लास को वेट नहीं करेगा, ग्लास को गीला नहीं करेगा। ये हमारे पास होता है मरकरी के केस में। मरकरी के केस में हमारे पास जो कोहेसिव फोर्सेस होते हैं वो काफ़ी ज़्यादा होते हैं ड्यू टू मेटेलिक बॉन्डिंग। तो हमारे पास हम देखते भी हैं कि जो वाटर ड्रॉप है वो ग्लास के सरफेस पर स्प्रेड हो जाती है, क्योंकि यहाँ पर हमारे पास ग्रेट एडहेशन है, और जो मरकरी की ड्रॉप है वो एक सेमी स्फेरिकल शेप ले लेती है ग्लास के सरफेस पर, क्योंकि वहाँ पर ग्रेट कोहेशन है। क्लियर हुआ एडहेशन एंड कोहेशन? तो आप इसे नोट करो, देन हम चलते हैं इस सेगमेंट में फर्दर थोड़ा और आगे। चलिए डियर स्टूडेंट्स, अब हम डिस्कस करेंगे कि किस तरीके से एक capillary tube में एक लिक्विड राइज करता है। देखिए डियर, जब हम एक capillary tube के एक एंड को एक लिक्विड में पुट करते हैं जो कि ग्लास को वेट करे, तो जो लिक्विड है वो capillary tube में राइज कर जाता है एक सर्टेन हाइट पर। अब आपको पता है कौन से लिक्विड वेट करते हैं ग्लास को, जिनके केस में हमारे पास जो एडहेशन है वो ज़्यादा हो एज कंपेयर टू कोहेशन। अब हमारे पास ऐसा क्यों हुआ? देखिए डियर, ये है हमारे पास एक capillary tube, इसके एक एंड को हमने लिक्विड में पुट किया हुआ है जो कि ग्लास को वेट करे, तो हमारे पास जो लिक्विड है वो सर्टेन हाइट तक राइज हो गया है। ऐसा इसलिए हुआ कि डियर हमारे पास सरफेस का जो इनवर्ड पुल है वो लिक्विड को पुश कर रहा है capillary tube में, और यही तो surface tension में हमने समझा था डियर, यही बात हमने यहाँ मेंशन की है। When one end of a capillary tube is put into a liquid that wets glass, the liquid rises into the capillary tube to a certain height. This rise is clearly due to the inward pull of the surface which pushes the liquid into the capillary tube. हुआ क्लियर? और इसी कॉन्सेप्ट के बेस पर हम एक्सप्लेन कर सकते हैं कि ऑयल लैंप में जो विक प्रेजेंट है उसके अंदर ऑयल कैसे राइज होता है। बेसिकली विक होती है हमारे पास बत्ती, जब हम दिया जलाते हैं तो उसमें बत्ती रखते हैं और तेल डालते हैं, और हमारे पास इसी एक्शन की वजह से जो ऑयल है वो हमारे पास विक में राइज हो जाता है और हमारे पास जो दिया है वो चलता रहता है। और इसी के बेस पर हम ये भी एक्सप्लेन कर सकते हैं कि हमारे पास जो वाटर है below the surface of earth वो किस तरीके से राइज करता है प्लांट्स में थ्रू द रूट्स, या फिर जो इंक राइज करती है एक ब्लॉटिंग पेपर में। क्लियर? तो आप इसे नोट कीजिए, देन हम थोड़ा और डिस्कस करते हैं इसी सेगमेंट को। तो चलिए डियर स्टूडेंट्स, आगे नोट डालकर लिखेंगे नोट नंबर वन। देखिए डियर, ऐसे लिक्विड्स जो कि हमारे पास ग्लास को वेट नहीं करते, कौन से लिक्विड्स नहीं करते? जिनके केस में हमारे पास जो कोहेशन है वो ज़्यादा होता है as compare to adhesion. Example के लिए हमने देखा था मरकरी। तो इस केस में डियर हमारे पास कैपिलरी के अंदर जो लेवल होता है लिक्विड का वो कम होता है एज़ कंपेयर टू जो लेवल होता है मरकरी का आउटसाइड, जो कि हमारे पास हम अगर एक वेसल लें और उसमें capillary tube लें तो हमारे पास वेसल के अंदर जो मरकरी का लेवल होगा उससे कम होगा उस लिक्विड का लेवल जो कि हमारे पास capillary tube में होगा। और हमारे पास जो अपर सरफेस होता है एक लिक्विड का जो कि वेट करता है ग्लास को वो होता है कॉन्केव, और ऐसे लिक्विड का जो कि ग्लास को वेट नहीं करता यानी मरकरी, उस केस में जो अपर सरफेस होता है लिक्विड का वो होता है कॉन्वेक्स, और ऐसे सरफेस को हम बोलते हैं डियर मेनिस्कस। यही बात हमने यहाँ मेंशन की है।
In case of liquids which do not wet glass, example mercury, the level inside the capillary falls below the level outside. Further, whereas the upper surface of a liquid that wets glass is concave. यहाँ पर देख सकते हैं कि हमारे पास हमने यहाँ पर वो लिक्विड लिया है जो कि वेट करता है ग्लास को, तो जो अपर सरफेस है लिक्विड का डियर वो कॉनकेव है। That of mercury is convex. Mercury मतलब हमारे पास वो लिक्विड जो ग्लास को वेट नहीं करता, तो जो अपर सरफेस है वो कॉन्वेक्स होता है capillary tube में, और इस सरफेस को हम क्या बोलते हैं dear? Meniscus. Such a surface is therefore called meniscus, Greek में जिसका मतलब होता है a little moon. Note number two देखेंगे, ये कहता है कि हमारे पास जो एंगल कर्व्ड सरफेस बनाता है ट्यूब की वॉल के साथ, उसे हम बोलते हैं कॉन्टैक्ट एंगल। और इसे फाउंड कैसे करते हैं, हम क्या करेंगे, टेंजेंट को ड्रॉ कर देंगे उस पॉइंट पर और हमारे पास हमें पता लग जाएगा कॉन्टैक्ट एंगल। देखिए, the angle which is the curved surface that is meniscus makes with the wall of the tube, wall of the tube is called contact angle and is found by drawing a tangent, drawing a tangent at that point. Clear हुआ? और आप इस केस में भी देख सकते हैं कॉन्टैक्ट एंगल जो कि हमारे पास उस लिक्विड के लिए है जो ग्लास को वेट नहीं करता, और ये कॉन्टैक्ट एंगल उस लिक्विड के लिए है जो कि ग्लास को वेट करता है। हुआ क्लियर? तो आप इसे नोट कीजिए। देन हम चलते हैं लेक्चर के नेक्स्ट सेगमेंट की तरफ। तो चलिए डियर स्टूडेंट्स, नेक्स्ट हमारे पास जो रिजल्ट है, तो चलिए डियर स्टूडेंट्स नेक्स्ट हमारे पास जो रिजल्ट है वो है effect of temperature on surface tension. देखिए डियर, हमारे पास जो surface tension है एक लिक्विड की, वो जनरली डिक्रीज होती है विद इंक्रीज इन temperature, और क्रिटिकल temperature पर तो वो जीरो हो जाती है। जो ये डिक्रीज हुआ है surface tension में temperature के इंक्रीज होने के साथ, ये ऑब्वियसली इसी वजह से है कि हमारे पास जैसे ही temperature इंक्रीज हुआ मॉलिक्यूल्स की काइनेटिक एनर्जी भी इंक्रीज हुई, उसकी वजह से जो इंटरमोलिकुलर अट्रैक्शन है वो डिक्रीज कर गए। हमने देखा है सारा खेल ही इंटरमोलिकुलर अट्रैक्शन का है। बिगनिंग में जब हम surface tension के कॉन्सेप्ट को समझ रहे थे, वहाँ पर बल्क के जो मॉलिक्यूल्स थे वो सरफेस के मॉलिक्यूल्स को अट्रैक्ट ही तो कर रहे थे, वही बात यहाँ पर की गई है। The surface tension of a liquid generally decreases with increase in temperature and becomes zero at the critical temperature. The decrease in surface tension with increase in temperature is obviously due to the fact that the kinetic energy of the molecules increases and therefore intermolecular attraction decreases. An important relationship between temperature and surface tension is given by Eovis. हमारे पास वो रिलेशन क्या है, gamma M by D to the power two by three is equal to K T C minus T, where M जो है हमारे पास मॉलिक्यूलर मास है लिक्विड का, डी जो है डेंसिटी है लिक्विड की एट टेम्परेचर, और टी सी हमारे पास डियर जो है वो क्रिटिकल टेम्परेचर है लिक्विड का, और जो गामा है वो surface tension या फिर सरफेस एनर्जी है लिक्विड की at temperature T degree Celsius, और के डियर हमारे पास जो है ये है कांस्टेंट। आप इसे नोट कीजिए, देन हम इसे फर्दर थोड़ा सा और डिस्कस करेंगे और इस टॉपिक को फिनिश करेंगे। चलिए डियर आगे इसी में नोट डालेंगे, क्या कहता है, as the surface tension always vanishes at 6 degree above the critical temperature, कि हमारे पास जो surface tension है डियर वो ख़त्म हो जाती है at 6 degree above the critical temperature. Ramsay and Shields gave the following equation for the temperature dependence of the surface tension. इस इक्वेशन को डियर हम बोलते हैं रामसे एंड शील्ड इक्वेशन, जो है gamma m by d to the power two by three is equal to K T C minus T minus six. उसके बाद Katayama suggested a more correct equation, जो कि थी हमारे पास gamma m upon d minus d to the power two by three is equal to K dash T C minus T. जो हमारे पास स्मॉल डी है वो डेंसिटी है वेपर की एट टेम्परेचर टी, और इस इक्वेशन में डियर हमारे पास गामा जीरो के इक्वल हो जाएगा अगर टी सी टी के इक्वल हो जाए, और यही बात हमने यहाँ पर मेंशन की है। तो डियर यहाँ पर हमारे पास कंप्लीट होते हैं results related to the property of surface tension, और हमारे पास surface tension भी पूरी तरीके से क्लियर होती है। एक बार समाप्त करते हैं हमने क्या-क्या किया। बेसिकली आज हमने सीखी नेक्स्ट फिजिकल प्रॉपर्टी लिक्विड्स की, जो है surface tension. सबसे पहले surface tension को समझने की कोशिश की, उसकी डेफिनेशन को समझा, उसके यूनिट्स को देखा। देन हमने सरफेस एनर्जी को समझा, उसकी डेफिनेशन को देखा और उसके यूनिट्स देखे। देन हमने कुछ इंपॉर्टेंट रिजल्ट्स देखे जो कि रिलेटेड थे हमारे पास surface tension से रिलेटेड। जैसे सबसे पहले था spherical shape of drops, then हमारे पास interfacial tension, then surface active agents, then हमने देखा rise of a liquid in a capillary tube, और लास्ट में हमने देखा कि टेम्परेचर का क्या इफेक्ट पड़ता है surface tension पर। होपफुली आपने लेक्चर को एंजॉय किया होगा। आप अपनी फीडबैक हमें कमेंट सेक्शन में जरूर दें। तो चलिए till next video, keep learning, keep growing.